सबसे पहले ई मित्र डैशबोर्ड ओपन कर लेंगे और यहाँ पर हम अवेल सर्विस में जाके हम सर्च करेंगे। यहाँ पर Jan Aadhar 2.0 इस सर्विस का चुनाव कर लेंगे। तो चलिए हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके पर क्लिक करेंगे तो ये थर्ड पार्टी पोर्टल पर रिडायरेक्ट हो जाएगा, यार Jan Aadhar पोर्टल पर आ जाएंगे। यहाँ पर इस तरह का आपको डैशबोर्ड दिखाई देने लगेगा Jan Aadhar 2.0 का। तो हम सबसे पहले समझते हैं यहाँ पर सबसे पहला ही ऑप्शन लैंग्वेज। तो हम यहाँ से भाषा चेंज कर सकते हैं, यहाँ से हिंदी और इंग्लिश किसी भी भाषा में आप इसे चेंज कर सकते हैं पूरे डैशबोर्ड को। तो हम यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर ये यहाँ पर ई मित्र का ऑप्शन दिखाई देने लगेगा, जिस भी जिस भी ई मित्र से आप लॉगिन हो रहे हो। यहाँ पर हम बैक टू ई मित्र पर क्लिक करके बैक भी जा सकते हैं, प्रोफाइल एडिट कर सकते हैं और सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है और लॉग आउट भी कर सकते हैं यहीं से हम। उसके बाद में अगला ऑप्शन देखते हैं हम यहाँ पर जेनरिक सर्च का। तो हम जेनरिक सर्च पर क्लिक करते हैं और उसके बाद में यहाँ पर कोई भी एक आईडी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर रिसिप्ट नंबर है, Jan Aadhar आईडी है, आधार नंबर, मोबाइल नंबर या बैंक अकाउंट नंबर, आप किसी से भी सर्च कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर हम आधार नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं और आधार नंबर से हम सर्च करेंगे। तो हम यहाँ पर आईडी नंबर दर्ज करेंगे। तो हम यहाँ पर आधार नंबर सर्च कर ले दर्ज कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे हम सर्च पर क्लिक करेंगे तो सदस्य की डिटेल्स यहाँ पर शो हो जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर नाम, मोबाइल नंबर और यहाँ पर रिसिप्ट नंबर आपको शो होगा। उसके बाद में इसकी डिटेल्स देखनी है तो यहाँ व्यू डिटेल पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। इस प्रकार से आपको डिस्प्ले होगा। यहाँ पर फैमिली एड्रेस दिया हुआ है, सारी इन्फॉर्मेशन इसमें इंक्लूड की हुई है। उसके बाद में यहाँ पर फैमिली आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स, इस प्रकार से आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद में अगला ऑप्शन है जेनरिक सर्च का। उसके बाद में यहाँ पर हम एडवांस पर क्लिक करेंगे, एडवांस सर्च पर, और यहाँ से हम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो ये सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में ब्लॉक सेलेक्ट कर लेंगे हम यहाँ पर, ग्राम पंचायत सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में विलेज, तो चलिए हम यहाँ विलेज सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे तो जो गांव आपने सेलेक्ट किया उस गांव के सभी सदस्य की डिटेल्स आपको यहाँ पर शो होने लग जाएगी। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप रो संख्या यहाँ पर दस है तो आप यहाँ पर पेज की रो संख्या भी बढ़ा सकते हैं। आप यहाँ से यहाँ से हम पचास कर देते हैं तो ये पेज पचास में डिस्प्ले होगा, पचास रो रो में।
यहाँ पर आप किसी भी सदस्य की डिटेल्स देखना चाहते हैं तो यहाँ व्यू डिटेल्स पर क्लिक करके आप डिटेल्स चेक कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको डिटेल यहाँ पर डिस्प्ले होने लग जाएगी, फैमिली एड्रेस और आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स। इस प्रकार से आप जेनरिक सर्च, एडवांस सर्च का ऑप्शन ऑप्शन का आप उपयोग इस प्रकार से कर सकते हैं। अगला ऑप्शन देखते हैं हम यहाँ पर डाउनलोड ई कार्ड। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम Jan Aadharcard डाउनलोड करेंगे। यहाँ पर रिसिप्ट नंबर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर Jan Aadhar रिसिप्ट नंबर हम एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे सर्च पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑथेंटिकेट का पेज खुलेगा। यहाँ पर आप बाय Jan Aadhar या बाय आधार किसी भी ऑप्शन से आप बायोमेट्रिक कर लेंगे या फिर केवाईसी करेंगे। तो हम यहाँ पर बाय आधार पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर ओटीपी या बायोमेट्रिक दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर Jan Aadhar के सभी सदस्यों की लिस्ट यहाँ पर शो होएगी। किसी भी एक सदस्य को आप सेलेक्ट कर लीजिए और वेरीफाई कर लेंगे उस। तो हम वेरीफाई पर क्लिक करके, जैसे वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो जैसे Jan Aadhar डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। इस प्रकार से आप Jan Aadhar डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में अगला ऑप्शन देखते हैं हम यहाँ पर ApplyAppeal. चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। उसके बाद में यहाँ पर Jan Aadhar नंबर या रिसिप्ट नंबर एंटर करते हैं। उसके बाद में सर्च पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज डिस्प्ले होगा। उसके बाद में Jan Aadhar के सभी सदस्य की लिस्ट शो हो जाएगी। आप जिस भी सदस्य को करेक्शन करना चाहते हैं, उसके डिटेल्स करेक्शन करना चाहते हैं या उसकी डिटेल्स में करेक्शन करने के लिए आप अपील करना चाहते हैं तो उस सदस्य को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर इस चेक बॉक्स पर क्लिक करके सदस्य को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको जो भी डिटेल्स करेक्शन करवाना है वो डिटेल्स आप चेक मार्क कर लेंगे, जैसे नाम, gender, date of birth, caste, इनमें से कोई भी डिटेल्स में आप करेक्शन के लिए अपील कर रहे हैं तो वो चेक मार्क कर लेंगे हम। तो चलिए हम यहाँ पर हम कास्ट के लिए चेक मार्क करेंगे। हम कास्ट में बदलाव करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम चेक मार्क कर लेंगे। उसके बाद में अपलोड अपील एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पर हम एप्लीकेशन फॉर्म अपलोड कर लेंगे अपील का। तो चलिए हम यहाँ पर फाइल अपलोड कर लेते हैं। हम चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ से हम अपलोड कर लेंगे अपील फॉर्म। उसके बाद में इसे यहाँ पर ऐड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ऐड पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का आपको पेज डिस्प्ले होगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे, नीचे यहाँ पर आपको करंट डिटेल्स यहाँ पर दिखाई देने लगेगी और उसके बाद में डिटेल्स टू बी अपडेटेड वो यहाँ पर आपको शो होगी। यहाँ पर आपको डिटेल्स क्या अपडेट करनी है, तो कास्ट अपडेट करनी है तो यहाँ से हम कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे यहाँ पर कास्ट सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी कास्ट है वो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट नंबर, यहाँ पर हम कास्ट सर्टिफिकेट नंबर दर्ज कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट नंबर एंटर कर लेते हैं।
उसके बाद में यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, तो यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे कास्ट, तो डॉक्यूमेंट्स टाइप में हम सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से कास्ट डॉक्यूमेंट। उसके बाद में यहाँ से कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड कर लेंगे, हम चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ से पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर लेंगे। उसके बाद में इसे आप सेव एज ड्राफ्ट भी कर सकते हैं और आप डायरेक्ट यहाँ से सबमिट कर देंगे। जैसे ही सबमिट कर देंगे तो आपकी अपील सबमिट हो जाएगी। इस प्रकार से आप अपील सबमिट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन देखते हैं Jan Aadhar Editing. यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, प्रोफाइल एडिटिंग एडिटिंग पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ से आईडी सेलेक्ट कर लेंगे, Jan Aadhar नंबर या रिसिप्ट नंबर या आधार नंबर, तीनों में से भी कोई एक सर्च, कोई भी एक आईडी ले लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर रिसिप्ट नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हम रिसिप्ट नंबर दर्ज करेंगे और सर्च पर क्लिक करते हैं। जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में ऑथेंटिकेट मांगा जाएगा, यानी कि आप बाय Jan Aadhar और बाय आधार किसी भी ऑप्शन से आप ऑथेंटिकेट कर सकते हैं, या ओटीपी या बायोमेट्रिक किसी भी ऑप्शन से आप ऑथेंटिकेट कर सकते हो। सदस्य को सिलेक्ट करेंगे, कन्फर्म पर क्लिक करेंगे। वो जैसे ही कन्फर्म पर क्लिक करेंगे तो सदस्य के आधार में रजिस्टर्ड मोबाइल पर एक ओटीपी नंबर भेज दिया जाएगा। वो ओटीपी हम यहाँ पर दर्ज कर लेंगे। ओटीपी यहाँ पर हम इंटर करके वेरीफाई करेंगे तो Jan Aadhar एडिट के लिए आपको ओपन हो जाएगा। अगला ऑप्शन देखते हैं हम यहाँ पर ऐड मेंबर। या ऐड मेंबर पर आप क्लिक करके नए सदस्य जोड़ सकते हैं। और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट डाउनलोड, यहाँ पर हम क्लिक करके रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम रिसिप्ट संख्या दर्ज करेंगे और सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रिसिप्ट शो होएगी इस प्रकार से। तो आप यहाँ से सिंपली डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करके आप विदाउट ई साइन पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड कर लेंगे। और यहाँ प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। चलिए हम यहाँ से डाउनलोड कर ले डाउनलोड कर लेते हैं पहले इसे। जैसे डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो ये रिसिप्ट पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ पर आपको डाउनलोड हो जाएगी। इस प्रकार से आप रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं और इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। चलिए हम इसे क्लोज करते हैं यहाँ से। उसके बाद में यहाँ पर जो रेड कलर में दिखाई दे रहा है इस ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे तो ये ई साइन के लिए मांगा जाएगा। आप ई साइन करके भी रिसिप्ट प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। फिलहाल यह सर्विस अनअवेलेबल बता रहा है, जल्दी ये सर्विस लाइव हो जाएगी और कुछ समय बाद में आपको इसका लाभ मिलना शुरू होगा। उसके बाद यहाँ प्रिंट ऑप्शन पर आप क्लिक करके इसका सीधा प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। हम यहाँ से प्रिंट पर क्लिक करेंगे, इसका सीधा प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। चलिए चलते हैं डैशबोर्ड पर वापस से। उसके बाद में हम देखते हैं अगला ऑप्शन Jan Aadhar Editing में। तो यहाँ पर हम चेंज हेड ऑफ, यहाँ पर आप हेड ऑफ फैमिली चेंज कर सकते हैं इस ऑप्शन से। मुखिया में बदलाव करना है तो। उसके बाद में डिलीट मेंबर, इस ऑप्शन का उपयोग करके आप सदस्य को डिलीट कर सकते हैं। और डिलीट हेड ऑफ, यानी कि आप मुखिया को डिलीट करना चाहे तो यहाँ पर इस ऑप्शन से डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद में ट्रांसफ़र मेंबर या फैमिली, किसी भी फैमिली या सदस्य को ट्रांसफ़र करना है तो इस ऑप्शन का आप उपयोग करेंगे।
उसके बाद में अगला ऑप्शन है स्प्लिट फैमिली। स्प्लिट फैमिली के माध्यम से आप एक Jan Aadhar से दो Jan Aadhar बना सकते हैं, यानी कि एक परिवार से दो परिवार का विभाजन आप कर सकते हैं, परिवार विभाजन। उसके बाद में अगला ऑप्शन देखते हैं फैमिली स्टेटस। यहाँ पर आप क्लिक करके फैमिली का स्टेटस देख सकते हैं, यानी Jan Aadhar एनरोलमेंट किया है तो उसका स्टेटस आप चेक कर सकते हैं, करेक्शन किया है तो वो चेक कर सकते हैं। हम सर्च करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर ये डाउन एरो दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर Jan Aadharcard की आपको स्टेटस दिखाई देने लगेगा। आपने कब इसको करेक्शन करवाया या कब इनरोलमेंट करवाया, कब ये वेरीफाई हुआ, फर्स्ट लेवल वेरीफाई हुआ है, सेकंड लेवल वेरीफाई हुआ है, कब ये अनुरूपीकरण सक्सेसफुल हुआ है। इस प्रकार से आप यहाँ पर हम पूरी डिटेल देख सकते हैं। इस प्रकार से हम फैमिली स्टेटस चेक कर सकते हैं, Jan Aadhar का स्टेटस हम यहाँ से चेक कर सकते हैं। चलिए चलते हैं डैशबोर्ड पे वापस। उसके बाद में अगला ऑप्शन देखते हैं हम एनरोलमेंट। यहाँ एनरोलमेंट पर क्लिक करेंगे और New enrollment पर क्लिक करेंगे तो हम नया एनरोलमेंट यहाँ पर हम इस प्रकार से कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं एनरोलमेंट के लिए, यानी Jan Aadhar आप नया एनरोलमेंट कर रहे हैं तो एक बार ये इंस्ट्रक्शन ज़रूर ध्यानपूर्वक पढ़ लें आप। उसके बाद में I accept check box पर क्लिक करेंगे, नीचे वाले चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ से हम सबमिट पर क्लिक करेंगे और इस प्रकार से आपको पेज खुलेगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर हम आधार नंबर एंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर एंटर कर लेते हैं जिसके नाम से हम Jan Aadhar एनरोलमेंट कर रहे हैं। उसके बाद हम सर्च पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में वेरिफिकेशन करेंगे ओटीपी या बायोमेट्रिक से। तो चलिए हम यहाँ पर वेरी बायोमेट्रिक से कर लेते हैं। फिंगरप्रिंट कैप्चर सक्सेसफुल हो गया है। उसके बाद में ये वेरीफाई हो जाएगा और जना आधार कार्ड की डिटेल्स आपको यहाँ पर शो होगी। ये बायोमेट्रिक वेरीफाइड सक्सेसफुल हो गया है। Jan Aadhar कार्ड, आधार कार्ड से सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर आ जाएगी, नाम, डेट ऑफ बर्थ, फ़ोटो वगैरह सब। उसके बाद में यहाँ पर हम फर्स्ट नेम हिंदी में दर्ज कर लेंगे। उसके बाद में मिडिल नेम हिंदी में दर्ज करेंगे। उसके बाद लास्ट नेम दर्ज करेंगे हिंदी में। उसके बाद में यहाँ पर फ़ोटो चेंज करना चाहे तो आप फ़ोटो भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम फादर्स नेम दर्ज कर लेंगे इंग्लिश में, फादर्स नेम हिंदी में, मदर्स नेम इंग्लिश में, मदर्स नेम हिंदी में, ये सब हम डिटेल्स दर्ज कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर फादर्स नेम दर्ज कर लेते हैं इंग्लिश में। उसके बाद में फादर्स नेम हिंदी में दर्ज करेंगे, मदर्स नेम दर्ज करेंगे इंग्लिश में। उसके बाद में मदर्स नेम हिंदी में दर्ज करेंगे। यहाँ से कैटेगरी, हेड ऑफ फैमिली की कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर। उसके बाद में कास्ट सेलेक्ट करेंगे, जो भी कास्ट है वो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर हम कास्ट सर्टिफिकेट नंबर एंटर करेंगे।
ये मैंडेटरी नहीं है, अगर आपके पास में कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है या बोनाफाइड सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं हेड ऑफ फैमिली के लिए। यदि उपलब्ध हैं तो हम नंबर दर्ज कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर मैरिड स्टेटस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में रेजिडेंस कैटेगरी, एनआरआई है, रेजिडेंस है या एनआरआई इंडियन है, वो हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पर रेजिडेंस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में स्पेशली एबलेट कैटेगरी, यदि विशेष योग्य जन है तो ये सेलेक्ट करेंगे, नहीं है तो नो ही रहने देंगे। उसके बाद में कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है, मोबाइल नंबर दर्ज करके वेरीफाई कर लेंगे, ईमेल आईडी दर्ज कर लेंगे। उसके बाद में एजुकेशन क्वालिफिकेशन हम ले लेंगे, व्यवसाय यहाँ से ले लेंगे, व्यवसाय सेलेक्ट कर लेंगे। वार्षिक आय हम यहाँ पर दर्ज कर लेंगे, परिवार की वार्षिक आय जो भी है। उसके बाद में अगला ऑप्शन है यहाँ पर बैंक डिटेल्स, यहाँ पर हम बैंक डिटेल्स भर लेंगे, बैंक सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट वगैरह जो भी है बैंक की। उसके बाद में आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पर हम आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स की डिटेल्स यहाँ पर हम फिल कर सकते हैं, जैसे पैन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी है, लेबर कार्ड है और राशन कार्ड। इस प्रकार से आप आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स दर्ज कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर फैमिली एड्रेस, यहाँ पर हम एड्रेस फिल कर लेंगे फैमिली का। उसके बाद में यहाँ पर फैमिली आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स, जैसे वाटर बिल हो गया, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, गैस कनेक्शन, ये आपके पास में उपलब्ध हैं तो ये सेलेक्ट करके हम इनकी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। उसके बाद में अगला ऑप्शन देखते हैं हम यहाँ पर पेंडिंग इनरोलमेंट लिस्ट। तो चलिए यहाँ पर हम क्लिक करते हैं पेंडिंग इनरोलमेंट लिस्ट पर। फिलहाल हमारे केस में यहाँ पर कोई भी रिकॉर्ड पेंडिंग नहीं है। यहाँ पर Jan Aadhar pending enrolment list show होती है, कोई भी यदि इनरोलमेंट करते वक्त पेंडेंसी रह गई है।